रेल्वे स्टेशन से यात्रियों का सामान चोरी करने वाले एक आरोपी को चोरी के सामान के साथ पुलिस ने धर दबोचा है तथा उससे कुल इकतीस हजार चार सौ रुपए का मुद्देमाल भी जब्त किया। नागपुर स्टेशन से चंपी संजय कुमार सूर्यवंशी इस महिला का निजी बैग चोरी हो गया था। इस मामले के तहत उस महिला ने ड्यूटी पर तैनात आरपीएफ कर्मचारियों को सूचना दी, जिसके बाद अज्ञात व्यक्ति के खिलाफ शिकायत दर्ज की गई। इस मामले में सीसीटीवी फुटेज की जांच करने के बाद एक अपराधी की पहचान हुई। इसी फुटेज को ऑन ड्यूटी स्टाफ आरक्षक जवाहर सिंह, आरक्षक सुभाष आरक्षक गोवर्धन सवाई, आरक्षक नवीन कुमार के साथ साझा किया गया और संदिग्ध का पीछा किया गया। सीसीटीवी फुटेज के मुताबिक स्टाफ ने उक्त आरोपी को कार पार्किंग के पास रेलवे परिसर से पकड़कर आरपीएफ पोस्ट नागपुर लेकर आए, जहां एएसआई अश्विन पवार ने उपरोक्त अपराधी से पूछताछ की। उसने अपना नाम रविंद्र भगीरथ अकोदिया, उम्र 19 साल, निवासी गांव रिंगना बोड़ी, थाना काटोल, जिला नागपुर बताया और स्वीकार किया कि वो उपरोक्त चोरी में शामिल है। इस आरोपी से चोरी की संपत्ति के बारे में पूछताछ करने पर उसके ताबा से शिकायतकर्ता का बैग, जिसमें दो नग गोल्ड फिंगर रिंग कीमत इक्कीस हजार सात सौ रुपये, एक नग गोल्ड नो स्टॉप कीमत बारह सौ रुपये, दो नग सिल्वर फिंगर रिंग कीमत पाँच सौ रुपये, एक नग सिल्वर चेन कीमत सात सौ रुपये, दो नग सिल्वर पायल कीमत दो हजार रुपये, दो नग चांदी की चूड़ियाँ कीमत दो हजार सौ रुपये तथा दो घड़ियाँ कीमत हजार रुपये तथा नकद दो हजार दो सौ रुपये और अन्य दस्तावेज मिले हैं। आरोपी को आगे आवश्यक कार्रवाई के लिए जीआरपी नागपुर को सुपुर्द किया गया है। इस कार्रवाई में श्री आशुतोष पांडेय वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयुक्त महोदय एवं श्री कोटा जोजी के मार्गदर्शन में ये कार्यवाही की गई। Bureau report, KESARI UJALA NEWS, Nagpur.